Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग photoshop में एक website design करेंगे जिसे हम ui design भी बोलते हैं। तो अब थोड़ा सा समझते हैं ui design होता क्या है। User interface बेसिकली जिसे हम photoshop या और एक्सडी में डिज़ाइन करते हैं। मान लो आपने एक खुद का website या फिर कोई mobile app बनाना है तो उसके लिए हमें सबसे पहले उसे डिज़ाइन करना पड़ेगा। जो भी आपका website या फिर mobile app है वो दिखने में कैसा लगेगा। ui design के बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप लोग इसे गूगल कर सकते हो। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। Hey guys, my name is Avtar. तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ui design कैसे करते हैं। तो वीडियो को अभी लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।
तो सबसे पहले हम जाएंगे फाइल में और एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। यहाँ से आपने ध्यान देना है, हमारे पास कुछ बने बनाए प्रीसेट्स होते हैं, जैसे फ़ोटो के लिए, प्रिंट के लिए, आर्ट एंड इलस्ट्रेशन के लिए, वेब के लिए। हमने जाना है वेब में और जहाँ पे हमारे पास कुछ बने बनाए ऑलरेडी प्रीसेट्स हैं, हमने यहाँ पे वेब मोस्ट कॉमन ये वाला सेलेक्ट करना है। लेकिन हम जहाँ से इसे सेलेक्ट नहीं करेंगे, हम रीसेट में जाकर हमारा कस्टम वाला प्रीसेट बनाएंगे इसी साइज़ का। तो ये रहा हमारे पास कस्टम प्रीसेट और यहाँ से इसका हम नाम रख देते हैं कोई सा भी, जैसे ui design चाहे website design आप रख सकते हो। और इसका रेजुलेशन यहाँ से 72 से मैं 300 रेजुलेशन कर दूँगा। कलर मोड हम इसका आरजीबी रखेंगे 8 बिट पर और बैकग्राउंड कलर वाइट, और यहाँ से क्रिएट कर लेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल आर हिट करूँगा मैं, इसका रूलर ऑन हो जाएगा और जाएंगे रेक्टेंगल मार्क्यू टूल पे और यहाँ से स्टाइल में जाके नॉर्मल से हम कर देंगे इससे को, इसको फिक्सड साइज़। और उसके बाद यहाँ से इसका विड्थ 100 पिक्सल रखेंगे। हाइट से हमें कोई मतलब नहीं है, हमने सिर्फ इसका लेफ़्ट और राइट साइड से विड्थ छोड़ना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर दूँगा, इसको लेफ़्ट साइड लगाएंगे और यहाँ से एक गाइड यहाँ पे लगा देंगे और इसको राइट साइड यहाँ पे रखेंगे, एक हम यहाँ पे गाइड लगा देंगे। कंट्रोल डी के साथ इसे डी सेलेक्ट करेंगे, control D deselect, control R hit करेंगे, इसका रूलर हाइड हो जाएगा। उसके बाद हम जहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे, हमारा जो काम है वो रेक्टेंगल से स्टार्ट करेंगे। लेकिन उससे पहले जो हमारे गाइड्स हैं इसको लॉक करना होगा। वो कैसे होंगे, हम जाएंगे व्यू में और यहाँ पे जाएंगे हम शो और यहाँ पे ये गाइड्स हैं हमारे पास और यहाँ पे हम कर देंगे इसको लॉक गाइड। और अब इसको आप मूव करोगे ये मूव नहीं होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हम जाएंगे रेक्टेंगल टूल पे और यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लेंगे इस तरीके से। इसका कलर कोई सा भी आप रख सकते हो, तो यहाँ से इसका कलर मैं ये वाला रख लेता हूँ, ओके करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे हमारा लोगो रहेगा, ये हमारा नेविगेशन बार बोलते हैं हम इसे। इसको कंप्लीट करेंगे सबसे पहले। तो टाइप टूल पे जाऊँगा मैं और यहाँ पे हम एक छोटा सा लोगो क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका नाम कोई सा भी रख लेता हूँ, तो इसको ब्लैक कर देंगे और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ।
ट्रेंडी फैशन, और इसको यहाँ पे मैं एंटर हिट करूँगा। इसको यहाँ से जाके कर दूँगा मैं कैप्स लॉक ऑन इसका, और इसको सेमी बोल्ड से बोल्ड कर दूँगा। फॉन्ट इसका इंटर रख रहा हूँ मैं, और इसको यहीं पे रहने देंगे, ओके करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे इसी का कॉपी लेंगे और इसको यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डॉट कॉम, और इसको यहाँ से रेगुलर कर दूँगा, ओके करेंगे। कंट्रोल टी के साथ इसको थोड़ा छोटा करेंगे, एंटर हिट करूँगा और इसको यहाँ पे लगा देंगे। आप अप डाउन एरो से भी इसको प्लेस कर सकते हो। इसका अलाइनमेंट का आपने बहुत ध्यान रखना है। तो अब उसके बाद यहाँ पे हम हमारा इमेज लेके आएंगे जो इसमें यूज़ करेंगे, हमारा जो हेडर में रहेगा यहाँ पे प्लेस करेंगे, तो वहीं से हम इस लोगो का कलर उठा लेंगे। तो ये रहा हमारे पास इमेज, इसको photoshop में लेके चलते हैं और इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे। जस्ट हमने अभी इसका कुछ नहीं करना, कलर पिक करना है। और इसका यहाँ से मैं कलर पिक कर लेता हूँ, यहाँ से तो थोड़ा डार्क, यहाँ से इसको थोड़ा डार्क कर लेंगे, ओके। अब इसका कोड मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी के साथ इसको सेलेक्ट करेंगे इस वाले को, और यहाँ से इसका ये वाला कलर रख लेते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे ये कोड आपने कॉपी किया था उसे पेस्ट कर दो, ओके, और यहाँ से ओके करेंगे। अब इन दोनों को यहाँ से मैं ग्रुप कर लूँगा, कंट्रोल जी के साथ ग्रुप, इस इमेज को बंद कर दूँगा और इसको यहाँ पे मैं लगा दूँगा। ये गाइड्स हमने इसीलिए लगाए हैं ताकि हमारा जो अलाइनमेंट है वो सही रहे। इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे टाइप टूल पे जाएंगे और यहाँ पे हम लिख लेंगे, जैसे होम का लिख लिया हमने, जैसे स्टाइल, और इसके बीच का जो गैप है वो हम सिमिलर रखेंगे और इसको यहाँ से मैं रेगुलर से कर दूँगा सेमी बोल्ड, ओके। अब इसके बीच का गैप हम सिमिलर कर देंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार मैंने स्पेस बार प्रेस किया है और इसके बीच भी पाँच, और यहाँ पे भी एक दो तीन चार पाँच। और उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, इसका जो कलर है कलर यहाँ से मैं ब्लैक कर दूँगा, ओके, यहाँ से ओके। और उसके बाद जाएंगे मूव टूल पे और इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूँगा। और उसके बाद यहाँ पे मार्की टूल पे जाके स्टाइल में जाके इसको नॉर्मल करेंगे, इसको अलाइन कर देंगे इसके साथ। मूव टूल पे जाएंगे और यहाँ से इसे सिलेक्ट रखते हुए इसको अलाइन कर देंगे यहाँ से, कंट्रोल डी के साथ डी सेलेक्ट। अब उसी तरीके से इस लोगो को भी अलाइन कर देंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे, मूव टूल पे जाके ये रहा हमारा ग्रुप, इसको भी अलाइन कर देंगे कंट्रोल डी के साथ डी सेलेक्ट।
इसी का एक कॉपी लेंगे तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसका कंट्रोल जे के साथ कॉपी, यहाँ पे हम एक शॉप लिख लेते हैं और इसका यहाँ पे हम एक बटन बना लेते हैं। तो अब इसके नीचे आएंगे और जाएंगे हम यहाँ पे राउंड रेक्टेंगल टूल पे और यहाँ पे हम एक बटन क्रिएट कर लेते हैं छोटा सा, और ओके। और इसको यहाँ पे जो इसका कलर है इसको सेलेक्ट करेंगे, ये वाला कलर रख लेते हैं यहाँ से, ओके कर देंगे। और इसका जो अलाइन है वो इसी के साथ अलाइन कर देंगे। तो मार्क टूल पे जाके इसको सेलेक्ट करेंगे, मूव टूल पे जाएंगे, इसको अलाइन कर देंगे, कंट्रोल डी के साथ डी सेलेक्ट, और इसको यहाँ पे थोड़ा छोटा करके मैं हल्का सा, ज़्यादा नहीं, इसके ऊपर प्लेस कर दूंगा। इसके ऊपर रेक्टेंगल के कंट्रोल होल्ड करके क्लिक करेंगे और इसके ऊपर रहते हुए मूव टूल पे जाके इसको हॉरिजॉन्टली वर्टिकली अलाइन कर दूंगा और इसको प्लेस कर देंगे। अब मान लो जैसे हमारा जो कर्सर है इसके ऊपर जाए तो इसका कलर चेंज हो, आप ऐसा डेवलपर को बोल सकते हो जब आप उसे पीएसडी फाइल दोगे। तो जैसे मान लीजिए इसी का एक मैंने कॉपी लिया और इसका जो मैंने कलर है यहाँ से मैं कर देता हूँ ये वाला, ओके करेंगे यहाँ से ओके। तो अब जैसे ही वो कर्सर यहाँ पे लेके आएगा तो इसका कलर ऐसा हो जाएगा। आप ऐसा डेवलपर को बोल सकते हो, ठीक। और उसके बाद यहाँ पे इन सभी को आप ग्रुप कर दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ आइकन्स हैं तो इन आइकन्स को भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। तो इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल टी के साथ, इसे थोड़ा छोटा, और इनको मैं यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ और इसको यहाँ पे, ठीक। इन दोनों को सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे लगा दूंगा। अब इन सभी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा, जहाँ तक कंट्रोल जी के साथ इसे मैं ग्रुप कर दूंगा। अब ये हमारा एक में बन गया है। इसका नाम आप कोई सा भी रख दो, जैसे ये नेविगेशन है तो इसका नाम मैं नेविगेशन दे देता हूँ, इसे हम नेविगेशन बार बोलेंगे। एंटर हिट कर देंगे ताकि जो हमारा जो वर्क है यहाँ पे आपको भी बाद में प्रॉब्लम ना हो, कुछ भी अगर आपने फाइंड करना होगा तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो। तो अब उसके बाद यहाँ पे जो हमारा इमेज है उसको मैं यहाँ से ऑन कर लूँगा और इस इमेज को कंट्रोल टी के साथ इसको थोड़ा छोटा करेंगे और मैं इसको यहाँ पे पकड़ के लगा दूँगा, थोड़ा और छोटा करेंगे, एंटर हिट करूँगा। तो अब इसे थोड़ा डेकोरेट करेंगे। उसके लिए यहाँ पे सबसे पहले मैं जाऊँगा पॉलीगॉन टूल पे और जहाँ पे इसका स्लाइड्स है वो यहाँ से मैं कर दूँगा थ्री, एंटर हिट करूँगा, एक ना रेक्टेंगल जैसा ये बन जाएगा। तो इसका फिल कलर यहाँ से बंद कर दूँगा, स्ट्रोक कलर चाहिए हमें, इसको यहाँ पे मैं कर दूँगा कलर इसका यही वाला पिक कर लेते हैं, okay. Control enter, control D के साथ डी सेलेक्ट और इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। इसे थोड़ा रोटेट करेंगे यहाँ पे, इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे शिफ्ट होल्ड करके, और इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ओके करेंगे। अब इसी का एक डुप्लीकेट बना लेंगे, ऑल्ट होल्ड करके ड्रैग कर देंगे हम, चाहे तो आप कंट्रोल जे से इसका डुप्लीकेट बना सकते हो। इसको यहाँ पे लगा देंगे और थोड़ा सीधा करेंगे इसे, और इसको यहाँ पे लगा देता हूँ मैं कंट्रोल टी, और इसको यहाँ पे, इसका जो स्ट्रोक है वो हम यहाँ से कर दें दो पिक्सल कर देते हैं, तो ये यहाँ पे रहेगा। इसी का एक कॉपी लेंगे, इसको इमेज के ऊपर रखेंगे और इसको यहाँ पे लगा देंगे, इसे थोड़ा रोटेट कर देंगे हल्का सा। तो अब उसके बाद यहाँ पे हम एक न्यू लेयर लेंगे और जाएंगे यहाँ पे एलिप्स टूल पे और एक एलिप्स क्रिएट कर लेंगे। तो कलर यही रखेंगे फ़िलहाल, और उसके बाद जाएंगे पेन टूल पे, अपने कीबोर्ड से पी हिट करेंगे तो हम पेन टूल पे आ जाएंगे और इसको यहाँ पे सेलेक्ट रखेंगे हम सब्ट्रैक्ट फ्रंट शेप, और यहाँ पे इसको हाफ कर देंगे इस तरीके से। Control enter control D hit करेंगे और मूव टूल पे जाके इसको मैं इस इमेज के पीछे डाल देता हूँ। कंट्रोल टी के साथ इसको थोड़ा छोटा करेंगे हम, थोड़ा और छोटा कर लेंगे यहाँ पे। तो हमारा जो पॉलीगॉन है ये वाला, इसको थोड़ा अंदर की तरफ लेंगे यहाँ पे। अब उसके बाद यहाँ पे एक और एलिप्स क्रिएट कर लेंगे, तो यहाँ से एक न्यू लेयर लेंगे और एलिप्स टूल पे जाके एक एलिप्स और क्रिएट कर लेंगे यहाँ से। इसका जो कलर है यहाँ से मैं पिक कर लेता हूँ ये वाला, यहाँ से ओके करेंगे और इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। इसी का एक कॉपी कंट्रोल टी के साथ इसे थोड़ा छोटा करेंगे शिफ्ट होल्ड करके, और इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। अब उसके बाद यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट है हम वो लिखेंगे यहाँ पे। उससे पहले हम इन सभी को यहाँ से कंट्रोल जी के साथ ग्रुप कर देंगे। अब ये एक लेयर में बन गया है, एक ग्रुप बन गया है हमारा, और इसको आप इधर उधर कर सकते हो। हमारा जो शेप है ये लाइन से अगर हमारा बाहर निकल जाएगा कोई बात नहीं, लेकिन जो हमारा इमेज है वो हमारा इस गाइड से बाहर नहीं जाना चाहिए। तो इसको मैं फ़िलहाल यहीं पर रख रहा हूँ। तो चाहे तो आप इसे बड़ा छोटा आप अपने हिसाब से कर सकते हो। तो इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। अब यहाँ पे हमारा टेक्स्ट लिखेंगे, तो जाऊँगा मैं टाइप टूल पे और यहाँ पे हम लिख देंगे सुपर सेल। आपके पास टेक्स्ट वगैरह आप सब लिख के रख लो तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैं साथ साथ लिख रहा हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ। और यहाँ से इसका कलर ये वाला रख दूँगा, ओके, और इसको यहाँ से मैं बोल्ड कर दूँगा और इसको मूव टूल पे जाके यहाँ से अलाइन कर दूँगा। कंट्रोल टी के साथ इसको थोड़ा छोटा, इसको यहाँ पे रखेंगे, इसी का एक कॉपी लेंगे और यहाँ पे मैं लिख दूँगा get up to seventy percent off.
इनको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इसका कलर ब्लैक कर दूँगा, ओके। और इसका यहाँ से साइज़ है वो थोड़ा छोटा रखेंगे और बोल्ड से हटके इसे मैं रेगुलर कर दूँगा, ओके। कंट्रोल टी के साथ इसको मैं छोटा करके यहाँ पे प्लेस कर दूँगा। लेफ़्ट राइट एरो से आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। तो इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। अब उसके बाद यहाँ पे हमने एक टेक्स्ट जैसे यहाँ पे डमी टेक्स्ट में डाल देता हूँ। तो टाइप टूल पे जाके हमने इस बार क्लिक नहीं करना है, हमने इस बार एक बॉक्स क्रिएट करना है इस तरीके से। तो आपने आप इसके बीच ये टेक्स्ट फिल हो जाएगा। अगर ऐसा ना हो रहा हो तो आप क्या करोगे, तो ऐसे बॉक्स बन जाएगा। तो टाइप में जाओगे, पेस्ट लोरम इप्सम कर देना। तो इसमें आप जितना चाहते हो उतना कंटेंट आता जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो जितना आपको चाहिए आप उतना रख सकते हो। मुझे इतना सा चाहिए तो इसको मैं इतना रख लेता हूँ। ओके करेंगे यहाँ से और इसको यहाँ पे मैं जस्ट प्लेस कर देता हूँ। अलाइनमेंट आपका ज़रूरी है, इसको जूम करके आप इसका अलाइनमेंट सही करते रहो। ये देखो इसका अलाइनमेंट सही नहीं है, हल्का सा बाहर जा रहा है, तो आपको फिर बाद में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसका अलाइनमेंट भी सही कर देंगे। कंट्रोल वन के साथ इसे फिट स्क्रीन कर देंगे। तो अब यहाँ पे नीचे मैंने कुछ और डिज़ाइन करना है, तो लेकिन हमने तो साइज़ इतना ही लिया है, उसके लिए हम अब क्या करेंगे, उसके लिए हमने जाना होगा बैकग्राउंड लेयर के ऊपर और जाएंगे इमेज में और यहाँ पे कैनवास साइज़ में जाके यहाँ पे सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली चीज़ है, आपने ये एंकर पॉइंट लेफ़्ट राइट कहाँ पे आपने जो सीट का है बॉटम पे बढ़ाना है, उसके लिए हमने यहाँ पे टॉप के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे हमारा स्पेस आ जाएगा। अगर नीचे क्लिक करोगे तो ये ऊपर की तरफ जाएगा, हमें नीचे की तरफ चाहिए तो इसको मैं ऊपर कर दे रहा हूँ। और यहाँ से इसका हाइट चाहिए, विड्थ नहीं हमने चाहिए, विड्थ हमें इसको मैं मल्टीप्लाई टू कर देता हूँ। तो अब ये यहाँ से इसका कलर आप सेलेक्ट कर लो कौन सा कलर चाहिए, मुझे वाइट चाहिए, ओके। चाहे तो आप यहाँ पे फोरग्राउंड बैकग्राउंड कोई सा भी कलर दे सकते हो और यहाँ से ओके कर देंगे। तो ये हमारा काम करने के लिए और स्पेस यहाँ पे इसका जो हाइट है वो इंक्रीज़ हो गया है। अब उसके बाद यहाँ पे हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे इसके ऊपर ऐसे ही नहीं डिज़ाइन करना है, इसके लिए हमने यहाँ पे एक रेक्टेंगल से स्टार्ट करना है। तो सबसे ऊपर जाएंगे और यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे, तो जाएंगे रेक्टेंगल टूल पे और यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट कर लेंगे इस तरीके से। इसका कलर कलर यहाँ से ज़्यादा डार्क हो गया है, हमने ये फैशन से रिलेटेड website है, हमें थोड़ा लाइट सा कलर यहीं से पिक कर लेंगे। तो ये वाला कलर कैसा लग रहा है, ये वाला, ये वाला, तो यहाँ से मैं ये वाला कलर रख लेता हूँ, चाहे तो आप इसी का थोड़ा हल्का सा और लाइट कर लो। तो यहाँ से मैं ये वाला कलर रख लेता हूँ, ओके करेंगे। और इस नेविगेशन का कलर भी मैं यही कर देता हूँ, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये वाला। तो अब ये देखने में थोड़ा सही लग रहा है। तो अब उसके बाद यहाँ पे हम नीचे डिज़ाइन करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पे मैं इसी इमेज को ले लेता हूँ, इसको बंद कर दूँगा और यहाँ पे इसी इमेज को ऑल्ट होल्ड करके इसके ऊपर ड्रैग कर दूंगा और इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा। इस रेक्टेंगल को थोड़ा और हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा इंक्रीज़ कर लेंगे। तो कंट्रोल टी के साथ इसको थोड़ा नीचे की ओर मैं ऐसे बढ़ा लूँगा थोड़ा सा, और इसको कंट्रोल टी के साथ इसको थोड़ा छोटा करेंगे। और एक प्रोडक्ट हमारा ये रहेगा, एक यहाँ पे रहेगा। तो आप लोग यहाँ पे और कोई प्रोडक्ट का इमेज भी लगा सकते हो। मैंने जस्ट आपको बता रहा हूँ कि website कैसे डिज़ाइन होता है। तो यहाँ पे इसी का एक मैं और कॉपी ले लेता हूँ और इसका भी इसको पकड़ के ऊपर ले जाता हूँ और यहाँ पे लगा देता हूँ। और इसको मैं इसको कंट्रोल होल्ड करके सिलेक्ट करूँगा, इसके ऊपर जाके वर्टिकली इसको मैं अलाइन कर दूँगा यहाँ से। कंट्रोल डी के साथ डी सेलेक्ट, इसको थोड़ा नीचे करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे एक बटन हमने यहाँ पे लगाना है और एक हम बटन यहाँ पे लगा देंगे। तो यही वाला बटन है हमारा, तो ये रहा। और इसको टॉप पे लेके जाएंगे और इसको यहाँ पे कॉपी करके एक बटन हम यहाँ पे लगा देंगे और एक यहाँ पे। अब इसका कलर आप चेंज कर सकते हो, जैसे मान लो इसका कलर मैंने चेंज करना है तो इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा, यहाँ से कलर मैं ये वाला पिक कर लेता हूँ, ओके कर देंगे। तो इस वाले बटन का साइज़ वगैरह आप देख सकते हो। इन दोनों को यहाँ से मैं नीचे कर देता हूँ हल्का सा, तो इसको भी। तो अब मैं आपको इसे फुल करके दिखाता हूँ। आपने यहाँ से इन सभी को ग्रुप करते जाना है, तो यहाँ से इसको भी मैं ग्रुप कर दूँगा कंट्रोल जी के साथ ग्रुप। अब उसके बाद यहाँ पे इसको मैं फुल करके दिखाता हूँ। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से बन गया है। अब आप इसको नीचे और भी डिज़ाइन कर सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया है कि कैनवा साइज में जाके इसका हाइट इंक्रीज़ कर सकते हो। आप जितना चाहो उतना हाइट इंक्रीज़ करते रहना। और उसके बाद यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से बन गया है।
तो गाइस आज आपने इस वीडियो में से सीखा हम लोग ui design कैसे कर सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।